दोस्तों, आज मैं आपको induction cooktop या इंडक्शन कुकर में आने वाले एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना बताऊंगा। यहाँ पर मेरे पास Sunflame कंपनी का induction cooktop है और इसको ऑन करते ही E3 error आ रहा है। अगर आपके भी इंडक्शन में ये प्रॉब्लम आ रही हो तो आपको क्या करना चाहिए, इस वीडियो में डिटेल से बता दूंगा, सारी चीजें क्लियर कर दूंगा ताकि आप लोगों को ज्यादा मुश्किल ना लगे रिपेयरिंग करने में। देखिए E3 error इसमें लगातार बन रहा है। चलिए सबसे पहले इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद हमें इसके सर्किट को बाहर निकालना पड़ेगा। पहले तो यहाँ पर जितने भी कनेक्टर्स मुझे दिख रहे हैं ये सभी के सभी मैं निकालूंगा और कॉइल को भी मैं हटाऊंगा। और ये फैन का कनेक्टर है, डिस्प्ले का कनेक्टर है और ये जो आ, मेन सर्किट बोर्ड है इसे हमने बाहर निकालना है। तो चलिए फटाफट से सर्किट को बाहर निकाल के आपको मैं दिखाता हूँ कि ये प्रॉब्लम कहाँ से आता है। यहाँ पर देखिए दो तीन स्क्रू लगे हुए हैं, ये सभी के सभी खोलने हैं, छोटे बड़े जितने भी स्क्रू हैं ये सभी खोलने के बाद ही सर्किट को हम बाहर निकाल पाएंगे। दोस्तों फाइनली मैंने सर्किट को बाहर निकाल लिया है। अब सर्किट में वो कौन सी जगह है जहां पर प्रॉब्लम आने से E3 का एरर सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देखिए Sunflame induction cooker में ये वो लोकेशन है जहां पर कुछ रजिस्टर लगी हुई है, एक ये और दो ये। ये रेजिस्टेंस में अक्सर प्रॉब्लम आने की वजह से E3 का एरर आता है। ये हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज को सेंस करने के लिए लगे हुए रेजिस्टेंस है। 820 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस लगी होती है, इन पर ही प्रॉब्लम आने से होता है। अब यहाँ पर देखिए एक जगह पे मुझे हल्का सा लग रहा है कि यहाँ पर ये गला हुआ है, फिर भी हम एक बार स्क्रैच करके देखेंगे यहाँ पर गला तो नहीं है या फिर डैमेज तो नहीं हुआ ये ट्रैक। फिर भी हम देखेंगे काफी बार ऐसा ना ट्रैक गलने से भी ये हो सकता है, लेकिन ज्यादातर ये रेजिस्टेंस के ही खराब होने की वजह से ही ऐसा होता है। एक बार मैं पहले इस ट्रैक को चेक कर लेता हूँ, उसके बाद ही मैं कंफर्म हो पाऊंगा कि यहाँ पर ट्रैक तो नहीं गला है या फिर ट्रैक या फिर कोई रेजिस्टेंस वगैरह का इश्यू तो नहीं। हालांकि मैंने ट्रैक को चेक कर लिया है, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी मैं मल्टीमीटर के माध्यम से चेक करूंगा कि ये ट्रैक में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो मल्टीमीटर को मैं कंटिन्यूटी मोड में रख लेता हूं और यहाँ पर जो ट्रैक पहले मुझे गला हुआ दिख रहा है फिजिकली उसको देखूंगा कि वहां पर वो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। कंफर्म मल्टीमीटर से ही हो पाएगा। बिल्कुल सही है, वो ट्रैक गला नहीं है, बस ऊपर से हल्का सा कार्बन की उसमें लेयर जमी हुई है, तो मुझे डाउट हो रहा था कहीं वो तो नहीं है, हालांकि वैसा कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब देखिए ट्रैक का तो हमने पता कर लिया, अब मेन जो फॉल्ट जहां से आ रहा है उस चीज को हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज को सेंस करने के लिए यहाँ पर रेजिस्टेंस लगी होती है 820 किलो ओम्स की। तो उसको पहले हम ओपन करेंगे और चेक करेंगे। दो रेजिस्टेंस होती हैं, उन रेजिस्टेंस को और इन रेजिस्टेंस के खराब होने की वजह से E3, E4 दोनों एरर्स देखे गए हैं। किसी किसी में आपको E4 की एरर की भी अगर ऐसा दिख रहा हो ना।
वहाँ पर भी इन रेजिस्टेंस को चेक ज़रूर कर लेना। और काफ़ी बार E3 error जो होता है वो कॉइल के ऊपर लगे वाले सेंसर के ख़राब होने की वजह से भी देखने को मिलता है। हालांकि 90% केस में यहाँ पर ये रेजिस्टेंस का ही इश्यू होता है, फिर भी आप चेक कर लेना। अब रेजिस्टेंस को जब आप चेक करें तो चेक करने के लिए रेजिस्टेंस को सर्किट से बाहर निकाल के चेक करें। सर्किट्स में लगे लगे अगर आप रेजिस्टेंस को चेक करते हैं तो फिर आपको रेजिस्टेंस सही तरीके से चेक नहीं हो पाएंगी। हालांकि ज़्यादा वैल्यू की 820 किलो ओम की रेजिस्टेंस है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि इंडक्शन में एक बड़ी ख़ास बात मुझे देखने को मिलती है कि जहां पर कंपोनेंट लगे होते हैं उसी जगह पे कंपोनेंट के नंबर्स ज़रूर लिखे होते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर देखिए 820 के दोनों जगह पे लिखा हुआ है। हर कंपोनेंट के नीचे उस कंपोनेंट का नंबर ज़रूर लिखा होता है, उसकी वैल्यू ज़रूर लिखी होती है, ताकि कोई कंपोनेंट डैमेज हो जाए तो उसकी वैल्यू आप दोबारा से उसमें देखकर लगा सकते हैं। चलिए सबसे पहले इसे चेक करते हैं हम। यहाँ पर इसकी वैल्यू सैंतालीस मेगा ओम दिखा रही है, अड़तालीस मेगा ओम करीब दिखा रही है, और दूसरे वाले की वैल्यू आठ सौ, दूसरे वाले की वैल्यू आठ सौ छः सात करीब दिखा रही है, आठ सौ छः सात किलो ओम दिखा रही है, एक ही मेगा ओम पे दिखा रही है। जिसकी मेगा ओम पे दिखा रही है उसको पहले बाहर निकाल लेता हूँ, यानी कि एक बार मैं करूंगा कि दोनों को ही बाहर निकालूंगा ताकि मेरा डाउट पूरा क्लियर हो जाए। हालांकि मुझे पता है कि यहाँ पर रेजिस्टेंस से ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आती है, फिर भी एक बार डाउट क्लियर करने के लिए मैं इनमें चेक जरूर करूंगा। किसी किसी में ये रेजिस्टेंस थोड़ा सा हटके दूसरी साइड को लगती है, किसी किसी में बीच में। अब यहाँ पर देखिए इसके सैंतालीस मेगा ओम की यहाँ पर इसकी वैल्यू आ रही है, यानी कि इसकी वैल्यू थोड़ा सा शिफ्ट हो चुकी है, शिफ्ट थोड़ा नहीं कि कई ज़्यादा शिफ्ट हो चुकी है, जिसकी वजह से यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही थी। एक रेजिस्टेंस की आठ सौ छः पॉइंट आठ सौ छः मेगा ओम यानी कि किलो ओम पे हुआ है, ठीक है। पॉइंट के बाद अगर आठ सौ छः दिखा तो किलो ओम पे आकी जाती है। और इसकी देखिए, इसकी पूरी उनपचास मेगा ओम पे दिखा रहा है, यानी कि इस रेजिस्टेंस की वैल्यू 100% शिफ्ट हो चुकी है और शिफ्ट होने की वजह से ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। तो एक और है रेजिस्टेंस, उसको भी चेक कर लेते हैं। जब सर्किट ओपन हो ही चुका है हमारा तो चेक जरूर करेंगे ताकि बाद में पैक करने के बाद ये इश्यू दोबारा देखने के लिए ना मिले। इसको भी मैं एक बार ही चेक कर लूँगा। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर रेजिस्टेंस वैसे चेक करना तो नहीं है, फिर भी चेक कर लेते हैं क्योंकि फॉल्ट तो हमें मिल चुका है बड़े वाले रेजिस्टेंस का। और यहाँ पर देखिए इसकी जो वैल्यू है 270 किलो ओम्स की है, जो कि बिल्कुल लगभग सही दिखा रहा है मल्टीमीटर पे। देखिए मल्टीमीटर पे दो सौ इकहत्तर दिखा रहा है, एक दो ऊपर नीचे होता ही है, लेकिन मल्टीमीटर ने लगभग वैल्यू सही दिखाई है इसकी, दो सौ सत्तर इकहत्तर किलो ओम्स दिखा रहा है। ये रेजिस्टेंस ठीक है, और ख़राब जो दिख रही है उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, यानी कि जो रेजिस्टेंस मैं अभी चेक कर रहा हूँ ना उस, उसकी वैल्यू आ, सही है। देखिए इसकी वैल्यू सही है और ये ख़राब है। ये 820 किलो ओम की रेजिस्टेंस की वैल्यू आप देखिए यहाँ पर इक्यावन मेगा ओम दिखा रहा है, यानी कि कई ज़्यादा इसमें वैल्यू शिफ्ट हो चुकी है इसकी।
अब देखते हैं, एक रेजिस्टेंस है मेरे पास, उसको हम एक बारी लगा के देखेंगे। ये देखिए एक है मेरे पास रेजिस्टेंस 820 किलो ओम्स की, इसको लगा के देखेंगे। अब यहाँ पर देखिए इसमें तो कम वोल्टेज की है और हम थोड़ा सा ज़्यादा वोल्ट की लगा रहे हैं दूसरी सर्किट से निकाल के, इतना अंतर चल जाता है। आ, एक, एक अगर वोट की है तो आप दो वोट की भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे सर्किट में हाफ वोट की भी लगी हुई रहती है काफ़ी बारी, तो आप ये वाली भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हालांकि यहाँ पर थोड़ा सा आपको वोट में चेंजिंग लग रहा हो, लेकिन हमने सेम वैल्यू के लगा दी है, थोड़ा सा ज़्यादा वोट की लगाई है लेकिन सेम वैल्यू की यहाँ पर लगा दी है। अब देखेंगे इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हुआ कि नहीं। सारे कनेक्टर्स वगैरह मैं जोड़ता हूँ और कॉइल वगैरह बांधता हूँ, यानी कि कॉइल को यहाँ पर आ, सही तरीके से कनेक्ट करता हूँ। और अब देखेंगे सेंसर को हम लगा लेंगे। चलिए एक बार चेक कर लेता हूँ, कंफर्म कर लें, अगर कोई और प्रॉब्लम दिखी तो फिर हम इसको ओपन करके फिर और चेक करेंगे, ठीक है। हालांकि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अब हो जाना चाहिए, फिर भी एक बार कंफर्म कर लें, आपको दिखा दें। ऑन हो चुका है और मैं इसको पावर ऑन करता हूँ। ओ सॉरी, यहाँ पर टाइमर वाला बटन दब गया गलती से। अभी आपको एक सेकेंड इसको ऑफ करके फिर आपको दिखाता हूँ। ये गलती से टाइमर वाला बटन जल्दबाजी में मेरे से दब गया था, ऑन वाला बटन नहीं दबा था, तो कस्टमर साथ में बात भी कर रहा था तो इस वजह से मैं भूल गया। चलिए अब मैं ऑन वाला, एक सेकेंड, ऑन वाला बटन दबाता हूँ इसमें। हाँ, ये वाला ऑन वाला बटन है और देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है, कोई एरर इसमें नहीं दिखा रहा है। वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ हमारे चैनल पे अगर कोई भी वीडियो अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, और चैनल को अगर सपोर्ट करना चाहे तो बिल्कुल कर सकते हैं। सब्सक्राइब कर लेना और नई नई वीडियोस देखते रहना। Thank you so much.